नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपनी channel stock news by RB में। तो आज एक बार तो मार्केट में नीचे गया था, बट हाँ सीईओ का बयान आया, उसके बाद एक बहुत अच्छी खबर आई, करीबन करीबन पाँच हज़ार करोड़ के करीब का कॉन्ट्रैक्ट की न्यूज़ आई। बड़ा कॉन्ट्रैक्ट है और ये ओवर द ईयर्स कॉन्ट्रैक्ट है। तो सीईओ ने तीन लाख करोड़ के बारे में जो बयान दिया वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। वो का मतलब उसका पैसा जो उनके पास आने वाला है वो कैसे इन्वेस्ट करने वाले हैं, वो सारी चीज़ें भी डिस्कस की आज के दिन। तो डिस्कॉम को जो मिलने वाला है रिफॉर्म में तीन लाख करोड़ आएगा, तो उससे इंप्लीमेंटेशन किसकी होगी? स्मार्ट मीटरिंग की होगी, आईटी ऑटोमेशन की होगी, जो चोरी वोरी होती है बिजली की वो कम ही होगी, बहुत ज़्यादा कम हो जाएगी उससे, इनका ये कहना है। और जो कंजम्पशन है, पावर का कंजम्पशन है, सीजनल राइज है, वो भी उसको मैनेज कर पाएंगे। देखिए, और सोलर रूफ को वो कह रहे हैं नेक्स्ट तीन से चार साल में सात हज़ार से लेके आठ हज़ार करोड़ का बिजनेस बना देंगे वो TATA POWER के लिए साल में। आप याद रखिए, आठ हज़ार करोड़ का बिजनेस बनाना कोई छोटी बात नहीं है। और उन्होंने ये कहा कि अक्टूबर इकतीस तक चलता रहेगा मुंद्रा का प्लांट। और साथ ही साथ उन्होंने कहा कि सोलर पैनल जितने उन्होंने इंपोर्ट किए थे अब उनकी लिक्विडिटी होनी शुरू हो गई, मतलब जो खरीदे थे वो बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में बिकने शुरू हो गए हैं, तो उनके पास पैसा अब और हाथ में आएगा। वो इन्वेस्टमेंट फेज था, वो इन्वेस्टमेंट फेज एक तरह से खत्म हो चुका है। इसके साथ साथ जेएलएल इंडिया ने कोलैबोरेट किया है किसके साथ? TATA POWER के साथ। तो इनके पास क्या है एक्चुअली में चार सौ पंद्रह मिलियन स्क्वायर फुट का एरिया ये मैनेज करते हैं एक्चुअली में ये जो कंपनी है। और ये अपने आप को ग्रीन हाउस से अलग करना चाहती है, ग्रीन हाउस गैसेस से, तो इसलिए ये सोलर पावर की तरफ बढ़ रही है, इसलिए इन्होंने TATA POWER को चूज़ किया है। ओवर द ईयर्स पाँच हज़ार करोड़ तक का इनको कॉन्ट्रैक्ट है और लॉन्ग टर्म के लिए, शॉर्ट टर्म के लिए नहीं है, ये ध्यान रखिएगा। अब देखिए दो सौ बत्तीस के प्राइस पे आज एक बार नीचे भी गया था, पर डरने की कोई बात नहीं है। लॉन्ग टर्म के लिए बहुत शानदार स्टॉक है, कोई रिकमेंडेशन नहीं है, ध्यान रखिएगा। बट हाँ, स्टॉक में बहुत जान है, ब्रेकआउट आ सकता है, ध्यान रखिएगा दोस्तों।